होली आने वाली है, आप भी गुजिया बनाने की सोच रही होंगी तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बिना मावा, बिना मोल्ड, बिना ज़्यादा झंझट के बहुत ही आसान तरीके से मावा वाली गुजिया की रेसिपी। कई बार क्या होता है, घर पर मावा नहीं होता है तो ऐसे में हम गुजिया नहीं बना पाते हैं। बट आप टेंशन मत लीजिए, मैं बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊँगी जिससे आप बिल्कुल मावा वाले फ्लेवर में गुजिया बना पाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने दो मीजरिंग कप लिए हैं। मैं यहाँ पर एक्चुअली मैं आपको कुछ बताने वाली हूँ। ये जो आप रेड वाला कप देख रहे हैं ना, ये 250 ग्राम यानी कि 250 ml का कप है। और ये जो छोटा वाला येलो वाला कप है ना, ये 50 ग्राम यानी कि 50 ml का कप है। ये मैं आपको क्यों बता रही हूँ, क्योंकि गुजिया में हमें मोइन की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर मोइन परफेक्ट नहीं होगा ना तो गुजिया की जो ऊपर की पपड़ी है ना, वो परफेक्ट नहीं बनती है, खस्ता नहीं बनती है, काफ़ी कड़ी हो जाती है। तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपके पास इस तरह से कप है तो आप इसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो मैं इसका भी बता दूँगी कि आपको कितना क्या लेना है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम ढाई सौ ग्राम लेंगे मैदा।
और 250 ग्राम मैदा के हिसाब से हम डालेंगे 50 ग्राम यानी कि 50 एमएल रिफाइंड तेल मोइन के लिए। बिल्कुल परफेक्ट रेशियो है ये। अगर आप चाय वाला कप या कोई कटोरी ले रही हैं तो उससे मैं अगर मेज़रमेंट बताऊँ तो आपको ढाई कटोरी या ढाई कप लेना है मैदा और आधा कप लेना है मोइन के लिए तेल। तो बस अब हम क्या करेंगे, दोनों हाथों की मदद से अच्छे से मसलते हुए मोइन को मैदा के साथ मिक्स करेंगे। तो तेल बहुत अच्छे से मैदा में मिक्स हो चुका है। अब आप चाहे तो इस तरह से चेक भी कर सकते हैं। अगर आप इसको मुट्ठी में बंद करेंगे ना तो ये अच्छे से बंद रहा है। बस इस तरह से बंधना चाहिए। समझ लीजिए मोइन बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका आटा लगाएँगे। तो इसका आटा आपको बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं गूंथना है और बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं करना है। सख्त गूंथेंगे तो आपको बेलते नहीं बनेगा और उसमें क्रैक्स आ जाएँगे। तो इसलिए आटा बहुत अच्छे से मसल करके इसका लगाइएगा। हमने इसका आटा लगा लिया है और आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको इसका आटा गूंदना है। अब ये जो आटा है ये सूखे ना, इसमें पपड़ी ना जमे, इसके लिए हम इसको एक पॉलीथीन से अच्छे से कवर करके रेस्ट के लिए रख देते हैं। कम से कम पंद्रह मिनट का आप इसको रेस्ट दे दीजिएगा। इसे जो आटा है काफ़ी अच्छे से सेट हो जाएगा। तो मैं इसको एक प्लेट से कवर कर देती हूँ और चलिए चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक मिक्सिंग बोल ले लिया है और यहाँ पर मैंने लिया है एक कप मिल्क पाउडर। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके पास मावा नहीं है तो आप सेम वही मावे वाला टेस्ट मिल्क पाउडर से ला सकते हैं। अब बात करते हैं कैसा मिल्क पाउडर चाहिए होगा। तो इसके लिए आप कोई सा भी मिल्क पाउडर ले सकते हैं। आप चाहे तो जो चाय वाला मिल्क पाउडर आता है वो भी ले सकते हैं, या इसकी जगह स्किम्ड या होल मिल्क पाउडर कोई सा भी हो आप वो यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चाय वाले मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ।
तो अब हमने जिस कप से मिल्क पाउडर लिया था उसी कप या कटोरी से हम दूध लेंगे। तो एक कप मिल्क पाउडर में हम एक ही कप दूध डालेंगे और इन दोनों को पहले तो हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो गुजिया का कसार है या जो फिलिंग है, हम बिल्कुल मावे जैसी इसकी फिलिंग बनाने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर आपको ये स्टेप करना ज़रूरी है। आपको डायरेक्टली कढ़ाई में मिल्क पाउडर को नहीं डालना है, अलग से आपको इसको दूध के साथ मिक्स करना है, क्योंकि जो कसार होता है ना वो एकदम दानेदार होता है, रबीला टाइप का होता है, तो उसी तरह से हम इसको भी बनाएंगे।
तो यहाँ पर आप video ध्यान से देखिएगा कि इससे हम कसार या फिलिंग कैसे बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मिल्क पाउडर भी मीठा होता है तो आप अपने हिसाब से मैनेज कर लीजिएगा। अगर आप यहाँ पर बूरा शक्कर का इस्तेमाल कर रहे हैं, आपके पास रखी हुई है, तो यहाँ पर आप चीनी को स्किप कर दीजिएगा। बिल्कुल आखिरी में आप बूरा शक्कर का इस्तेमाल करें। तो फिलहाल मैं नॉर्मल साबुत चीनी का यूज़ कर रही हूँ। तो चीनी को हमने इसी स्टेज पर अच्छे से डाल दिया है और इसको हम एक बार मिक्स कर देते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको पूरी तरह से चीनी को मेल्ट करना है, आप सिर्फ मिक्स कर दीजिएगा, बस इतना स्टेप कर लीजिए। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक पैन रखा है, आप कोई कढ़ाई भी ले सकती हैं, और इसमें हम डालेंगे दो छोटी चम्मच देसी घी। तो टोटल हमें इसमें तीन से चार छोटी चम्मच देसी घी की ज़रूरत पड़ेगी। तो बकाया का घी हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। घी को हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे। घी जब अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें मिल्क पाउडर वाला मिश्रण डाल देंगे और गैस की फ्लेम हम बिल्कुल लो टू मीडियम रखेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको हम लगातार दो मिनट तक चलाएंगे। धीरे-धीरे आप देखेंगे कि इसमें जो चीनी है वो मेल्ट हो गई है। तो जैसे चीनी मेल्ट हो जाएगी ना, तो इसमें हम फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देते हैं। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर इलायची पाउडर नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा या नहीं डालना चाहते तो मत डालें। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर लगातार दो मिनट तक अभी चलाते ही रहेंगे। धीरे-धीरे आप देखेंगे कि ये जो दूध है ये एकदम गाढ़ा होना शुरू हो गया है और थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि जो दूध है काफ़ी गाढ़ा हो गया है, जैसे रबड़ी होती है ना, बस उसी तरह से इसका टेक्सचर हो गया है। जैसे ही ऐसा टेक्सचर आ जाए तो इसमें हम मिला देंगे आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा। तो यहाँ पर मैं मार्केट वाले नारियल के बुरादा का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप घर का भी यूज़ कर सकते हैं। नारियल का बुरादा मिलाने से इसमें बहुत बढ़िया थिकनेस आती है और जो हम कसार बनाने वाले हैं वो काफ़ी दानेदार बनता है। तो डेसिकेटेड कोकोनट को भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फ्लेम अभी हमें लो टू मीडियम ही रखनी है। टोटल मुझे लगभग चार मिनट हो चुके हैं इतना प्रोसेस करते हुए और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि इसने पैन छोड़ दिया है। ये देखिए, अब ये पैन में चिपक नहीं रहा है, बिल्कुल अलग हो गया है। जैसे ही ये अलग हो जाए, अब आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई कर दीजिए और हाई करने के बाद इसमें एक या दो छोटी चम्मच देसी घी डाल दीजिए। एकदम गर्म मिश्रण में घी डालने से इसमें दाना बनने लगता है, जिसे ये बहुत ही दानेदार एकदम रबीला हो जाएगा। तो बस अब हम हाई फ्लेम पर इसको एक मिनट तक और इसी तरह से spatula से मिक्स करते हुए चलाएंगे। तो आप देखिए किस तरह से इसमें दाना बनने लगा है। फ्लेम बिल्कुल हाई ही है, यहाँ पर रुकना बिल्कुल नहीं है वरना ये जलने लगेगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बस आप इसको लगातार चलाते जाइए एक मिनट तक। तो लीजिए ये पूरी तरह से बहुत ही दानेदार हो गया है, एकदम ड्राई सा हो गया है, जैसे कि मावा का कसार बनाते हैं हम लोग गुजिया के लिए। अब हम इसमें डाल देंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पर मैंने बादाम, पिस्ता, काजू, किशमिश लिए हैं। ये ऑप्शनल है पूरी तरह से, अगर आप ड्राई फ्रूट्स डालते हैं गुजिया के मावा में तो डाल सकते हैं, वरना इसको स्किप कर सकते हैं। तो इनको भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो अभी जब ये ठंडा होगा ना तो एकदम से दानेदार हो जाएगा, जैसे कि गुजिया का कसार होता है। तो बहुत ही अच्छा हमारा बिल्कुल मावेदार कसार बन करके तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, इसका जो टेस्ट होता है ना बहुत ही बढ़िया होता है, आप पहचान नहीं कर पाएंगे कि हमने इसे मिल्क पाउडर से बनाया है। जबकि मावा में थोड़ा सा झंझट होता है इसको बनाने में, और मावा अगर घर पर नहीं भी है तो इस तरह से आप पाँच मिनट में ये गुजिया की फिलिंग बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे ठंडा होने देते हैं। तो जो फिलिंग है वो पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसको हाथों की मदद से एक बार अच्छे से इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि एकदम अलग-अलग हो जाए और एकदम दानेदार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा मिल्क पाउडर से गुजिया की फिलिंग बन करके तैयार हो गई है। तो इस फिलिंग को हम अलग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और अब हम बनाते हैं अपनी गुजिया। तो बस इतना टाइम लगना है आपको जितना कसार बनाने में और इसका डो बनाने में। अब देखिएगा कितने झटपट से हम अपनी सारी गुजिया बना करके तैयार करेंगे। यहाँ पर मुझे लगभग पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं और जो हमने आटा लगाया था वो काफ़ी सॉफ्ट है। ये देखिए कितना स्मूथ है, बहुत अच्छी इसमें शाइन भी है। इसलिए हमने इसको पॉलीथीन में ढक करके रखा था ताकि बिल्कुल भी इसमें पपड़ी ना पड़े और ये एकदम सॉफ्ट बना रहे। अब इसको हम मसल करके इसकी लोइयाँ कट कर लेते हैं। तो इसकी लोई का साइज़ आपको थोड़ा बड़ा रखना है। आप हमेशा क्या करते होंगे, छोटी-छोटी सी लोइयां बना करके बेलते होंगे, लेकिन आज मैं आपको बहुत बढ़िया ट्रिक बताऊंगी जिससे झटपट से आपकी ढेरों गुजियाँ बन पाएंगी। एक काम आपको और करना है, एक चम्मच मैदा लेनी है और उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके मैदा का घोल तैयार कर लेना है। घोल या स्लरी कुछ भी बोल सकते हैं। ये चिपकाने का काम करता है जिससे गुजियाँ जो है तलते समय फटती नहीं हैं। अब हमने लोई को मसल करके थोड़ा सा चपटा कर लिया है, इसका पेड़े जैसा बना लिया है। इसमें हम थोड़ा सा मैदा को स्प्रिंकल करेंगे और इसकी हम बहुत बड़ी सी रोटी बना करके तैयार करेंगे। एकदम पतली सी और बड़ी रोटी से भी बहुत बड़े साइज़ की आपको बना लेनी है। जिस हिसाब से आप लोई लेंगे उस हिसाब से आपको इसको पतला कर लेना है। अगर लोई बड़े लेते हैं तो आपको इसको बहुत बड़ा बेलना है, लोई छोटी ले रहे हैं तो उस हिसाब से आप इसको पतला बेल लीजिएगा। पतला बेलने के बाद हम इस तरह से एक कटोरी लेंगे। साइज आप अपने हिसाब से कितनी बड़े साइज़ की गुजिया बनाना चाहते हैं उस हिसाब से ले लीजिएगा। धार वाली कटोरी या कोई ढक्कन ले लीजिए या ग्लास भी आप ले सकते हैं। तो इस तरह से हम राउंड कट कर लेंगे, जैसे हम गोलगप्पे बनाते हैं ना, बस उसी तरह से हम इसके राउंड कट करेंगे। इसकी जो किनारी है इसको हम अलग निकाल लेते हैं और आगे जब हम गुजिया बनाएंगे तो दोबारा बेलने में हम इसका इस्तेमाल कर लेंगे।
अब इन सभी सर्कल को हम अलग थाली में निकाल लेते हैं। आप चाहे तो इकट्ठे सारे सर्कल बना करके भी रख सकते हैं। फिलहाल मैं आपको कुछ गुजिया बना करके दिखाती हूँ, क्योंकि आज हम बिना मोल्ड के गुजिया बनाने वाले हैं। तो मैं आपको तीन डिज़ाइनें आपको बताऊंगी हाथों से ही। देखिएगा कितनी झटपट हमारी गुजिया बनती हैं। अब हम सबसे पहले एक सर्कल को लेंगे और हमने जो मैदा का घोल बना करके रखा हुआ था, इस घोल को हम कॉटन की या उंगलियों की मदद से इस तरह से चारों तरफ लगा देंगे। और हमने जो फिलिंग बनाई थी, एक चम्मच हम फिलिंग इसके बीचों बीच रखेंगे। फिर हम दूसरा वाला सर्कल लेंगे और इसके ऊपर हम रख देंगे। दोनों के किनारे को आपस में अच्छे से चिपका देंगे। ये चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि दोनों किनारे अच्छे से चिपके होने चाहिए, वरना तलते समय गुजिया फट जाती हैं। और अब हमने यहाँ पर एक फोक लिया है, यानी कि कांटा लिया है, और इससे हम चारों तरफ डिज़ाइन बना देते हैं। तो इससे दोनों किनारे आपस में चिपक भी जाएंगे अच्छे से और दूसरी बात डिज़ाइन भी बहुत ही प्यारी बन करके तैयार हो जाएगी। आप चाहे तो इसको पलट करके दूसरी तरफ भी फोक से इस तरह से डिज़ाइन दे सकते हैं, बट मैं नहीं दे रही हूँ क्योंकि हल्की हल्की डिज़ाइन अपने आप ही दूसरी तरफ आ जाती है। तो इसी तरह से मैं आपको एक गोल साइज़ की गुजिया और बना करके दिखाती हूँ। बस सर्कल के बीच में हमें फिलिंग को रखना है, किनारी पर जो घोल बनाया था उसे लगाना है और ऊपर से दूसरी पूड़ी रख करके दोनों कॉर्नर्स को चिपका देना है और कांटे की मदद से इस तरह से डिज़ाइन दे देनी है। तो लीजिए, हमारी गोल शेप में बहुत ही प्यारी सी गुजिया बनकर के तैयार है। इसी तरह से गोल शेप की गुजिया बना लेंगे। अब मैं आपको दूसरी डिज़ाइन की गुजिया बनाना बताऊंगी, जो कि हम लोग बेसिकली बनाते हैं, मोल्ड से बनाते हैं। तो मैं आपको बिना मोल्ड के भी बताऊंगी और साथ में एक डिज़ाइन और भी बताऊंगी। तो फिर से हम लोई लेंगे, इसको भी हम सेम प्रोसेस में पतला बेल लेंगे। अब की बारी हम थोड़ा सा बड़ा साइज़ की बनाने वाले हैं, तो यहाँ पर साइज़ आपके हिसाब से है, आप कितने साइज़ में गुजिया को बनाना चाहते हैं। तो सेम प्रोसेस में मैंने यहाँ पर एक टिफ़िन ले लिया है और उससे हम इसके सर्कल कट कर लेंगे और जो इसकी किनारी है उसको हम अगली बार में इस्तेमाल कर लेंगे। तो चलिए अब मैं आपको दूसरी डिज़ाइन की गुजिया बनाना बताती हूँ। बस हम एक सर्कल लेंगे और इसके बीच में हम फिलिंग को भरेंगे। आप चाहे तो फिलिंग पहले भर सकते हैं या घोल को किनारे पर पहले लगा सकते हैं, जैसे आपका मन हो। अब हम इस घोल को लगाएंगे और बस एक हिस्से को उठा करके दूसरे हिस्से से ज्वाइंट कर देंगे। तो दोनों को आप हम अच्छे से ज्वाइंट करेंगे। आप चाहे तो उठा करके भी इनको ज्वाइंट कर सकते हैं और बस एक फोक की मदद से इस तरह से हम इसमें डिज़ाइन दे देंगे। तो देखिए कितना प्यारा सा इसका लुक आया है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे हमने इसे मोल्ड में बनाया हो। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी सी हमारी गुजिया बन करके तैयार हो गई है। दूसरी तरफ भी बहुत अच्छी डिज़ाइन आई है, आप चाहे तो पलट कर भी इसमें बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास मोल्ड है तो आप इसी प्रोसेस से इकट्ठी पूड़ियाँ बना लीजिए। जैसे मैंने आपको बताया है, आपको अलग-अलग पूड़ियाँ बनाने की ज़रूरत नहीं है और मोल्ड में भर करके भी आप इन गुजिया को बना सकते हैं।
तो ये रही हमारी मोल्ड वाली गुजिया। अब मैं आपको एक तरीका और बताती हूँ जो कि बहुत ही पुराना तरीका है, हमारी दादी नानी इसको इस्तेमाल किया करती थी। तो ये आपको मम्मी बना करके दिखा रही हैं गुजिया। बस बीच में हमने कसार को रखा है, फिलिंग को रखा है और किनारे पर घोल लगाया है। गुजिया को हम अच्छे से आपस में ज्वाइंट कर लेंगे, दोनों कोनों को चिपका लेंगे और बस अब हम इसमें हाथों की मदद से डिज़ाइन देंगे। तो पुराने लोग पहले इसी तरह से डिज़ाइन दिया करते थे, इसको गुजिया को घोटना कहते हैं। आप जो भी कहते हो मुझे नहीं पता, लेकिन मम्मी लोग यही कहती हैं कि गुजिया को घोंट दें, यानी कि डिज़ाइन बना दें उसमें। तो इस तरह से बस उठाते जाइए और इसको नीचे चिपकाते जाइए, तो इससे बहुत प्यारी डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाती है। तो अभी भी बहुत से लोग इस तरह से गुजिया बनाते हैं। ये देखिए कितना प्यारा सा इसमें डिज़ाइन आ गई है। तो लीजिए, मैंने सारी ही हाथों से गुजिया बना करके तैयार कर ली हैं। तो हमेशा गुजिया को आप कपड़े से ढक करके रखें, इससे गुजिया में ऊपर पपड़ी नहीं पड़ती है और ये सूखती नहीं है, बहुत अच्छी बनी रहती हैं। तो चलिए अब हम इनको तलते हैं। यहाँ पर हमने एक पैन में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल मीडियम गरम हो जाए तब हम इसमें गुजिया डालेंगे। यहाँ पर आप मोटे तल वाली कढ़ाई भी ले सकते हैं या फ्लैट वाली कोई सी भी कढ़ाई ले लीजिएगा। तो एक बार में उतनी ही गुजिया डालें जितने आसानी से बन जाएँ। तो एक बैच में मैंने यहाँ पर पाँच गुजिया डाल दी हैं। एक चीज़ ध्यान रखिए, गुजिया का अच्छे से चिपका होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फूलती हैं, एकदम गुब्बारे की तरह फूलने लगती हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरह से गुजिया फूलना स्टार्ट हो गई हैं, जिसकी वजह से ये फट भी जाती है। इनमें प्रेशर पड़ता है ना, तो इससे ये फट भी सकती हैं और एक बार फट जाती है ना गुजिया तो पूरा तेल ख़राब हो जाता है, इसलिए बहुत अच्छे से आपको इनको चिपकाना ज़रूरी है। अब हम सभी गुजिया को पलट लेंगे। इनको आपको मीडियम फ्लेम पर तलना है और गुजिया को बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना होता है। बहुत जल्दी ये तल जाती हैं क्योंकि इनमें बहुत ही पतली परत होती है, तो टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो जैसे ही आपको हल्की सी सुनहरी दिखने लगे तो आप इनको तुरंत ही निकाल लीजिएगा। तो आप इन्हें उलटते पलटते हुए बढ़िया से तल लें। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया फूली फूली सी गुजिया बन करके तैयार हो गई हैं। बहुत ही खस्ता बनी है, तो इनको हम निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम बाकी की बची हुई गुजिया को भी तल लेंगे। तो आप देख सकते हैं एक भी गुजिया हमारी फूटी नहीं है और सभी गुजिया बहुत ही फूली फूली खस्ता बनी हुई हैं। तो गुजिया को आप तलते समय बस एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, फ्लेम आपको मीडियम रखनी है और बहुत ज़्यादा इनको सुनहरा नहीं तलना है। तो इसी तरह से हम अपनी सारी गुजिया तल लेते हैं। तो लीजिए तैयार है हमारी दोनों ही तरह की गुजिया, जिन्हें हमने बिना मावा, बिना सांचे, बिना सूजी के बनाया है। बहुत ही आसान सा तरीका है और यकीन मानिए कोई पहचान नहीं कर पाएगा। आप किसी को भी सर्व कर दीजिए, ये नहीं समझ पाएगा कि इसे आपने बिना मावा के बनाया है। एक बार आप बना करके ज़रूर ट्राई करें। तो मैं आपको तोड़ करके भी दिखाती हूँ। देखिए इसकी जो पपड़ी है कितनी खस्ता है, ऐसा नहीं है कि बहुत ही कड़ी हो। तो बहुत ही अच्छी गुजिया बनी है फ्रेंड्स, तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। इस होली इस तरह से गुजिया बना करके देखिए, आपको बहुत अच्छी लगेंगी।